हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिक्सन टेक के बारे में। देखिए डिक्सन टेक्नोलॉजीज के बारे में बात करेंगे और बहुत सारे मुझे सुबह से मैसेज आ गए कि भैया ये तो इन्वेस्टर्स की फट गई, ये क्या हो गया, ये तो बर्बाद हो गया स्टॉक, ये देख रहे हो कितनी बड़ी गिरावट। तो आज इसके ऊपर ही अपन डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारे लोगों को पता होगा लेकिन बहुत सारे लोगों को बिल्कुल भी इसके बारे में पता नहीं होगा। कल इसका भाव कितना था, बीस हजार रुपए, आज इसका भाव कितना रह गया, तिरालीस सौ। ये देखिए नीचे आप देख पा रहे हो, बिल्कुल नीचे आ जाइए, बिल्कुल नीचे, ये थोड़ा सा जूम करता हूँ, ये देखिए, ये दिख रहा है ना ये कैंडल, ये देखिए बयालीस सौ तिरालीस सौ रुपए के पास, तिरालीस सौ सत्तावन रुपए के पास भाव आता हुआ नजर आया। एक लंबी गिरावट यहाँ पे हमें देखने को मिले। इसके पीछे रीजन क्या है सब कुछ समझेंगे और समझाएंगे आपको बिल्कुल डिटेल में। उससे पहले हम आ, आपको बीएसई की साइट पे लेके जाता हूँ और वहां पे इसके कुछ कॉर्पोरेट एक्शंस दिखाता हूँ, ठीक है ना। अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए भैया, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। बाकी स्टार्टिंग में बैंक निफ्टी बढ़िया तेजी दिखाया था और फिर नीचे आ गया, देखते हैं कहाँ लेके जाता है बाजार ये। अब हम यहाँ पे लिखते हैं, आ, मैंने लिख लिया ऑलरेडी ना डिक्सन टेक्नोलॉजी, चलो आ जाते हैं। ये देखो आज का भाव तिरालीस सौ साठ रुपये। चलो अब हम देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे कॉर्पोरेट एक्शन पे आते हैं। यहाँ पे देखो अट्ठारह तारीख आज है ना, स्टॉक स्प्लिट फ्रॉम दस रुपए टू टू रुपए, मतलब दस रुपए का जो फेस वैल्यू था वो अब दो रुपए का फेस वैल्यू रह गया। देखिए जब बीस हजार का स्टॉक था तो वॉल्यूम्स इतने ज्यादा नहीं आते थे, लोग काम काज कम करते थे, लेकिन अभी सस्ता स्टॉक हो गया। अब इस स्टॉक का स्प्लिट का मतलब क्या होता है, हिस्सों में बांटना। ये दस रुपए को अगर हम दो रुपए कर देंगे तो कितने हिस्सों में बढ़ गया, पांच हिस्सों में, पांच दूनी के दस या दो पच्चे दस। तो अब इसको पांच हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया है, मतलब पहले जो दस रुपए इसका फेस वैल्यू था अब दो रुपए का फेस वैल्यू का शेयर यहाँ पर हो गया। और अगर अभी का भाव अगर आप देख रहे हो तो आपके सामने है तिरालीस सौ पचपन रुपए आपको यहाँ पर नजर आ जाता है। तो आ, मेन यही है, इसको इसमें गिरावट आने की यही कारण है। अब रिटेल इन्वेस्टर को क्या करना चाहिए, क्या यहाँ पर दबोच ले, क्या खरीद ले, उसके लिए हम आपको बताते हैं। चलिए सबसे पहले स्क्रीनर्स की साइट पे चलते हैं और आपको कुछ फंडामेंटल्स इसके दिखा देते हैं, ठीक है ना। तो आ, ये क्या गया, रिमाइंड मी लेटर कर देता हूँ स्क्रीनर्स की साइट पे। और आप, मैं सब कुछ लाइव क्यों करता हूँ आपके सामने, क्योंकि आप खुद रिसर्च कर सके, आप खुद स्क्रीनर्स खोल सके, आप खुद किसी और स्टॉक के बारे में देख सके थोड़ा क्या इसका क्या है, मैं देखूँ मेरे पास ये स्टॉक पड़ा हुआ है, जरूरी है ये सब सीखना चाहिए। मार्केट कैप भैया तेईस हज़ार करोड़ का बहुत आ, बड़ा कंपनी नहीं नजर आ रहा है, लेकिन अभी करंट प्राइस जो चार हज़ार पंद्रह रुपये आपको नजर आ रहे हैं और ये कल का प्राइस अभी तेजी इसमें देखने को मिल गई है हमें। और यहाँ पर आप अगर देखोगे तो कंपनी जो है अपने कर्जे को रिड्यूस कर रही है, कंपनी के क्वार्टर रिजल्ट बहुत अच्छे आने वाले हैं और सी ए जी आर देख के हैरान, साठ परसेंट का सी ए जी आर लास्ट पाँच साल से दे रहा है, एकदम धमाका सुपर। कंपनी कामकाज क्या करती है भैया, कंपनी वही करती है जो चाइना करता है।
ये कंपनी ग्रो नहीं करेगी तो कौन करेगी? इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरर्स हैं। अगर इसकी वेबसाइट पे आप देखोगे ना तो आप खुद हैरान हो जाओगे। मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि लंबे रेस का घोड़ा है, ये पागल कर देगा, पागल जब ये बढ़ने पे आएगा। आपको पता है ना इसका आईपीओ जब आया था, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये मंथली चार्ट में लगाता हूँ और आपको नजर आ जाएगा। ये मैं शॉर्ट करता हूँ, ठीक है ना। ये देखो कहाँ से चलना शुरू हुआ था, छब्बीस सौ का शेयर था, छब्बीस सौ का। कब? बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ, दो हज़ार सत्रह में छब्बीस सौ पच्चीस सौ का शेयर दो हज़ार सत्रह से यहाँ चला गया। तीन साल और अगर दे दे तो यहाँ नहीं आ पाएगा क्या? मुझे लग रहा है डेफिनेट यहाँ पर जा सकता है। पोटेंशियल है स्टॉक में, ठीक है ना, पोटेंशियल है स्टॉक में। तो अब वॉल्यूम बढ़ेगा, आम लोगों के, आपके और हमारे लोगों के हाथ में आ गया कि हम लोग भी भैया दबा के इसमें बाइंग बनाएंगे। देखो मोबाइल फोन्स मैन्युफैक्चर करता है, लाइटिंग सोल्यूशन जो एलईडीज आपके घर में चलती हैं वो बनाता है, कैमरे बनाता है। यहाँ पर देखिए लॉजिस्टिक से जो भी सॉफ्टवेयर वगैरह उसमें यूज होते हैं वो बनाता है, थर्मामीटर जो आजकल चल रहा है डिजिटल थर्मामीटर वो बनाता है, टीवी के सेट टॉप बॉक्स बनाता है, रिमोट्स बनाता है, एलईडी टीवीज बनाता है, ये सब काम करता है। आप बताओ बताओ पैसे क्यों नहीं बनाएगा भाई, क्यों नहीं बनाएगा? चाइना कैसे पैसे बनाता है? ऐसे ही तो चाइना पैसे बनाता है, ठीक है ना। तो अब हम ये तो हमने बात कर लिया, फिर दोबारा हम आते हैं अपने फंडामेंटल्स पे। कंपनी का कामकाज करने का तरीका एकदम सुपर्ब है, हमें समझ में आ रहा है, ठीक है ना। देखिए अपने पीयर कंपेरिजन में अगर देखें तो नंबर वन पे टॉप पे नजर आ रहा है। चलो वैल्यू बहुत ज़्यादा हो गया, हाई वैल्यूएट हो गया है, लेकिन फिर भी अगर आप देखोगे बाकी ओके रिपोर्ट मुझे लगता है एक सौ दो रुपये का फेस बुक वैल्यू यहाँ पे आपको नजर आता है। स्टॉक का पी एक सौ चौंसठ का, आर ओ सी एकदम शानदार, आर ओ एकदम शानदार। अब यहाँ पर फेस वैल्यू दस रुपये आ रहा है, अब ये दो रुपये का हो गया है फेस वैल्यू, ठीक है ना। मतलब मैं तो मॉर्निंग में ही मार्केट खुलते उठा लिया हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं, अपने हैसियत के हिसाब से उठा लिया हूँ। अब मैं भूल जाने वाला हूँ उस शेयर को, चाहे जितना मर्जी गिरावट आ जाए, ठीक है ना। शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखें तो प्रमोटर्स के पास पैंतीस परसेंट माल है, बीस परसेंट एफ आईज लेके बैठे हैं, बीस परसेंट, पंद्रह परसेंट डी आईज लेके बैठे हैं और उनतीस परसेंट हमारे और आपके पास है, जिसमें से कुछ बड़े प्लेयर्स बिल्कुल है। देख लो कितने बड़े बड़े माल लेके बैठे हैं, मतलब हमारे और आपके पास कुछ ज़्यादा माल नहीं है। कमला बचानी आठ परसेंट, तीन परसेंट, दो परसेंट, मतलब यहाँ पर देखिए पाँच, ये हो गया आपका दस और दो बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह परसेंट माल बाहर वाले हाथों में है, हमारे और हाथ आपके हाथों में कुछ ज़्यादा माल नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है ना। तो ये एक देखिए कितना बढ़िया मतलब कामकाज इसका, उस कामकाज को देखते हुए मैंने आज इस मॉर्निंग में स्टॉक उठा लिया है अपने कैपेबिलिटी के अनुसार। तो आपके पास भी मौका है, अभी भी जाने मत दीजिए। देखिए नीचे वाले लेवल से चार हज़ार सड़सठ रुपये पे ये आ, हो गया था, चार हज़ार सड़सठ से ये ऊपर कितना आ गया, तिरालीस सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ बढ़ गए। ये वॉल्यूम्स बढ़ेंगे, इसमें वॉल्यूम बढ़ेंगे। पहले क्या होता था कि बीस हज़ार का शेयर तो कोई खरीदने से डरता था, अब लोग खरीदेंगे, लोग ट्रेडिंग करेंगे इसमें और बाइंग करेंगे इसमें, तो वॉल्यूम जब बढ़ेगा तो ऑटोमेटिक यार जब किसी चीज़ में बाइंग आएगी तो उसका प्राइस ऊपर जाएगा, है ना। होप करता हूँ भैया वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी, आप समझ गए कि क्यों गिरावट आया है। ऐसे ऐसे Infibeam, Infibeam Avenue, और अगर मैं बात करूँ astral के बारे में तो इन सब में भी यही गिरावट आया। देखो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ एक बार। अब मेरे भाई का एक ब्रदर का फ़ोन आया, जो भाई जैसा ही हमारे आ, मतलब सब्सक्राइबर ही हैं, कह रहे यार इन्फीबीम बहुत गिर गया भैया, ये तो नुकसान दे दिया। ये देखो कितना बड़ा गिरावट है, एक दिन का चार्ट लगाता हूँ। ये देखो कल कहाँ था, कल एक सौ सात रुपये के आसपास भैया क्लोजिंग कहाँ दिया था, सौ रुपये पे क्लोजिंग दिया था, आज तो चौवालीस रुपये पे आ गया। ये तो खतरनाक काम हो गया भाई, क्या हो गया। लेकिन इसमें स्प्लिट नहीं हुआ। देखिए स्प्लिट और बोनस दो अलग अलग चीज़ें हैं, इस, इसमें बोनस डिक्लेयर किया गया है। आइए इसको दिखाते हैं आपको। अब आ, मैं इस पर टाइटल दो, जब दो वीडियोस कवर कर रहा हूँ तो इस पर टाइटल रख दूंगा ना, इन्फीबीम, ये आ गया इन्फीबीम एवेन्यूज, देखिए आपको दिखा रहा हूँ, वन सेकेंड। तो आप देखिए यहाँ पर इन्फीबीम एवेन्यू लिमिटेड है ये, और मैं थोड़ा सा नीचे आता हूँ, इसकी कॉर्पोरेट एक्शंस आपको दिखाता हूँ। ये आ गया, ये कॉर्पोरेट एक्शन, ठीक है ना। ये देखिए बोनस इशू किया है वन इज टू वन का, मतलब जिसके पास एक शेयर है उसको उसके बदले एक शेयर फ्री मिल जाएगा। वन इज टू वन के रेशियो में बोनस। इसका कोई फेस वैल्यू कम नहीं होगा, जो फेस वैल्यू था वही फेस वैल्यू रहेगा। अगर फेस वैल्यू आपको दिखा, दिखाना चाहूँ मैं तो देखिए बोनस और स्प्लिट दोनों अलग अलग चीज़ है। बोनस कब डिक्लेयर करते हैं, जब कंपनी को अच्छी कमाई होती है, कंपनी को लगता है नहीं यार अपने शेयर होल्डर्स को भी बांटना चाहिए, फिर बोनस देते हैं। स्टॉक का प्राइस फॉल तो होना ही होना है यार, एडजस्टमेंट तो होना ही होना है, लेकिन आपकी क्वांटिटी बढ़ जाती है। क्वांटिटी बढ़ने से क्या होता है कि आ, शेयर फंडामेंटल्स वही हैं, लेकिन शेयर जो मिल रहा है वो आपको सस्ता मिल रहा है, मतलब अंडर वैल्यूएट हो जाता है। देखिए यही इक्कीस रुपये का बुक वैल्यू था और यही सौ रुपये का था, आज पचास रुपये का हो गया, और फेस वैल्यू वही एक रुपये का पहले भी था और एक रुपये का ही रहेगा, ठीक है ना। इस तरह से होता है यार, सुपर काम है शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करना। बोनस, डिविडेंड, इन सब चीज़ों से लोग बहुत ज़्यादा पैसा बनाते हैं, बहुत ज़्यादा पैसा, हमारे और आपके सोच से परे है, ठीक है ना। और सेम इसी तरह से astral में भी गिरावट आया है। अगर आपको मैं दिखाऊं astral का तो आज ये तीनों के तीनों अठारह तारीख का ही था astral पोली, यही है ना कि astral पाइप तो यही है। ये देखो, देखो कितना बढ़िया तेजी आ गई, देख रहे हो। महंगा शेयर था, कोई नहीं लेता था, पच्चीस सौ का शेयर था। अब अगर आज का मैं भाव देखूँ सत्रह सौ तेरह रुपये से सत्रह सौ पचासी रुपये में पहुंच गया, देख लो कितना बढ़िया ते, तेजी आ गया, देख रहे हो। तो ऐसे शेयर्स में भैया निवेश करना चाहिए जो कि आप बोनस, डिविडेंड वगैरह देते रहते हैं, ठीक है ना। Thank you so much guys, hope करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। Thank you, thanks for watching this video.